ये आप सोच रहे होंगे कि हिमांशु किस जगह, मैं बता दूं कि मैं बोकारो स्टील सिटी का जो सर्किट हाउस है वहां पर इस समय मौजूद हूं। आप सोच रहे होंगे कि हिमांशु आखिर सर्किट हाउस क्यों पहुंच गया है, क्योंकि अभी नेताओं का आना जाना बहुत ही कम है, नेता यहां आ नहीं रहे हैं, तो आखिर सर्किट हाउस क्यों आया। मैं बताना चाहता हूं आपको कि मैं उस दरवाजे पे आज चलकर आया हूं जहां सुबह सुबह जैसे ही सुबह उठा तैसे ही अपने व्हाट्सएप पर एक मैसेज था जिसे मैं पढ़कर बेहद खुश हुआ। खुश इसलिए हुआ कि बोकारो स्टील सिटी में अभी भी मानवता जिंदा है, आज मुझे विश्वास हो गया। मैं सर्किट हाउस के भोजनालय में पहुंचा हूं जहां पर जो अधिकारी आते हैं और बड़े-बड़े जब लोग आते हैं सर्किट हाउस तो इस जगह पे आते हैं और यहाँ भोजन किया करते हैं। आखिर इस भोजनालय में क्यों आया हूँ ये भी बताऊंगा। पहले आप तस्वीरें देख लें। हम सर्किट हाउस के भोजनालय के अंदर पहुंच चुके हैं और ये तस्वीरें इसलिए मैं दिखा रहा हूं, ये तस्वीरें इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि आज सुबह जैसे ही व्हाट्सएप खोला हमारे टेलीफोन पर राजू जी का एक मैसेज था। राजू जी ने एक मैसेज भेजा था, उसमें लिखा था कि हिमांशु भाई मेरे द्वारा एक प्रयास किया जा रहा है, बोकारो शहर में जो लोग सदर अस्पताल में चलकर आएंगे, जिनके परिजन मरीज होंगे, जो दिक्कत में परिवार होगा, उन पूरे परिवार के लिए हमारा सर्किट हाउस परिवार भोजनालय मुफ्त में भोजन कराएगा। ये जैसे ही व्हाट्सएप में मैंने देखा मुझे बेहद ही खुशी हुई कि बोकारो स्टील सिटी में अभी भी मानवता जिंदा है। ये काम बड़े-बड़े होटल के मालिकों को करना था, वो एक छोटा सा होटल जो आ, कुछ चंद लोगों को ही भोजन कराता है, उनके मालिक के दिल में इस तरह की सोच आना अपने आप में बोकारो के लिए प्रसन्न का विषय था। इसलिए मैं यहाँ आया हूँ राजू जी से मिलने के लिए। राजू जी, क्यों आपने ये इस तरह का योजना लाया है?
योजना लाया कि बहुत से यहाँ जरूरतमंद लोग हैं जिनको भरपूर भोजन नहीं मिल पा रहा है। इस विकट परिस्थिति में सब कुछ बंद है, सारा शहर बंद पड़ा हुआ है, इसलिए हम सोचा कि मुफ्त में जितना लोग खा सके बोकारो सदर हॉस्पिटल के मरीज उतना मैं खिलाऊंगा।
अच्छा, तो ये जो ये जो आपने शुरू किया है इसमें केवल सदर अस्पताल के लोग आएंगे तो उन्हें भोजन कराएंगे कि बीजीएच में भी अगर कोई भन
बीजीएच में जो लोग विकट परिस्थिति में पड़े हुए हैं, भोजन नहीं मिल पा रहा है या कहीं राशन नहीं मिल पा रहा कुछ नहीं, तो उसको भी हम मदद करने को तैयार हैं। अपना व्हाट्सएप पर हम नंबर दे चुके हैं, फेसबुक पर, वो हमसे कंसल्ट करेंगे, हम उनको पहुंचा देंगे।
अच्छा, कैसे आप चयन करेंगे कि ये अस्पताल में मरीज के परिजन हैं?
अपना वो अपना कार्ड दिखलाएंगे, मैं मरीज यहाँ एडमिट है, मैं बेड नंबर ये है, ये डॉक्टर देख रहे हैं, इस हॉस्पिटल में है। जो लोग अपना ज़रूरतमंद से ज़रूर आएंगे मेरे पास।
अच्छा, राजू जी के कुछ वर्कर हैं जो इस समय उनसे भी हम लोग बात करते हैं, वो कितना खुश है? आपके मालिक ने इस तरह का कदम उठाया, कितना खुश है?
बहुत खुश है।
क्या लगता है?
अच्छा लगता है, ऐसा होना चाहिए, सब लोगों को ऐसा आगे बढ़ के कदम उठाना चाहिए।
क्या लगता है?
अच्छा है, बहुत अच्छा है, क्योंकि होटल का खाना खाने के लिए यहाँ का खाना बहुत ही अच्छा मिलता है। वैसे नहीं कि ख़राब खाना यहाँ
तो मैं खाने की बात जब हो रही है तो तस्वीरें आपको दिखा दूंगा कि जो लोग बोकारो स्टील सिटी में अगर सदर अस्पताल में आएंगे और उनके परिजन भूखे होंगे तो आप भूखे नहीं रह पाएंगे, क्योंकि राजू जी ने एक फैसला किया है कि जो लोग सर्किट हाउस में आएंगे इस तरह चावल, सलाद, सब्जी, पकौड़ी, दाल उन्हें उपलब्ध कराया जाएगा और खिलाया जाएगा और ये बताया जाएगा कि बोकारो स्टील सिटी में केवल पैसे रहने से दिल नहीं होता, दिल उनके पास भी होता है जिनके पास पैसे नहीं होते हैं। ऐसे ऐसे लोग भी चलकर आगे आ रहे हैं जिन्हें घर में रहना चाहिए था, लेकिन परिषद भवन में ही उन्होंने एक ऐसी व्यवस्था की है कि बोकारो स्टील सिटी के लोग उन्हें धन्यवाद जरूर देंगे। हम भी धन्यवाद देते हैं राजू जी को कि आपने उनके बारे में सोचा है जो मरीज है, जिनके परिजन दर दर के ठोकरे खाते हैं, उनके घर में जब कोई बीमार पड़ जाता है तो दिन और रात दोनों की नींदें उड़ जाती है। उस समय इस भोजन का क्या महत्व होगा ये मैं जानता हूं, क्योंकि हमारे साथ इस समय इस भोजनालय में सिंह साहब भी मौजूद हैं और सिंह साहब भी यहाँ बैठे हुए हैं। सिंह साहब से जानते हैं। सिंह साहब, कितना अच्छा पहल है ये।
देखिए, इसी का नाम भारत है, जहां हम लोगों को कहा जाता है कि विभिन्नता और अनेकता में एकता। तो उस मिसाल का परिचय हमारे छोटे भाई राजू जी ने, हमारे पूर्व परिचित भी हैं, उन्होंने ये आज यह कदम उठा कर करके किया है। इसके लिए पूरे बोकारो वासी के तरफ से और पूरे सामाजिक संगठन के तरफ से राजू जी को हम लोग दिल से धन्यवाद दे रहे हैं, क्योंकि वो ऐसा पहल किए हैं कि जो लोग सदर अस्पताल में, बीजीएच में या किसी भी बोकारो में किसी भी तरह से जो मरीज है अपने इलाज के क्रम में आए हैं, उन लोगों को भोजन कराने के लिए इन्होंने ऐसी पहल की है। इसी का नाम भारत है और इसीलिए कहा गया है भारत को कि सभी देशों से महान मेरा देश भारत है, क्योंकि ऐसे ऐसे लोग इस पृथ्वी पर जन्म लिए हैं भारत देश में।
तो सुना आपने, अनिल सिंह साहब भी धन्यवाद कर रहे हैं, हम भी धन्यवाद कर रहे हैं, लेकिन मैं जरूर आपको बताना चाहूंगा कि आप ऐसी पहल करने के लिए सड़कों पर ना निकल जाएं। ये पहल राजू जी ने इसलिए किया है कि वो एक जगह है जहां पर वो मौजूद हैं, जहां उनका जो भोजनालय है वो कुछ चंद लोगों के लिए खुला है, तो ऐसे लोगों को वो मदद कर रहे हैं जिनके परिवार बीमार हैं। ऐसा नहीं कि आप सड़कों पर निकलने की कोशिश करें, कतई नहीं। आपको घर में रहना है, सुरक्षित रहना है, हमारे बोकारो को सुरक्षित रहना है, इसलिए आप घर में रहे। जो लोग मरीज हैं उन तक ये बातें हम पहुंचाने के लिए आए हैं, समझ रहे हैं ना आप?